हेलो स्टुडेंट तोड़े विल स्टार्ट क्लास 9 एक्सराइज 2.2 एक्सराइज 3.2 कॉस्चन नमबर 1 इसके प्रिवेस कॉस्चन्स में मैंने आपको बताया था प्रिवेस एक्सराइज यह बताया था क्वाडरेंट के बारे में कि इंटूडक्शन के अपर आप ध्यान से देखना उसमें सारे सॉलूशन है इस कॉस्चन्स का फिर मैं बताने जा रहा हूं कि राइट दर आंसर पीच दर फॉलॉइं कॉस्चन्स वाट इस देनेम ऑफ होरीजेंटल एंड वर्टिकल लाइस ड्रॉइस डिटर्माइन दा पोजिशन अफ इनी पॉइंट इन पॉइं एक कार्टिजें प्लेन पे कार्टिजें प्लेन ऐसे ही होता है तो इस पर हमें इस कॉर्टिजेंटल और वर्टिशस लाइन को क्या कहते हैं ठीक है तो और इसका आंसर जोगा एक तो होगा X-axis और एक होगा Y-axis ठीक है सेके और कोश्चन है को वाटिज पार्ट इस पार्ट अप्लेन offers वाई इस टू लाइन यह जो दो लाइन है एकसी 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 और यह यह प्लेन को किस इंव में पार्टिशन करता है तो क्वाडरेंट के ऊपर है। विए बताया था तो इसका अंसर जो होगा है कि वह गाड़ेंट और कितना वन फोर्त पार्ट। ठीक है अब question number third write the name of this write the name of the points where these two lines intersected जहां पे दो line intersect करता है इसको हम क्या बोलेंगे origin point तो इसका जो answer होगा वो है origin और इसका 00 होता है ठीक है तो यह आपका question किरी का पहले का तीन जो पार्ट से इन तीनों का answer यह हो गया horizontal में वह होता है इस line को बोलते हो horizontal और verticals line को यह तो यह represent करता है तो इसके अलवा भी कोई sorry तो यह आपका question complete हो गया next question के लिए next video upload करेंगे thank you